हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार भर्ती सरकार की बात आप लोगों से तो कल आप लोगों से हुई ही है ढेर सारी बातें, और लगातार लीगल टीम का ये अप्रोच था कि उनहत्तर हज़ार पर मौका मिला है तो मुख्यमंत्री जी से, एजी साहब से, उप मुख्यमंत्री से, शिक्षा मंत्री से कई ढेर सारी बातचीत होगी। लेकिन आ, कल का क्या रिज़ल्ट रहा आप सभी लगातार देख रहे थे, मैं भी वहाँ पर था, लगातार कम्युनिटी टैब में जाकर कमेंट सेक्शन में ढेर सारे पोस्ट कर रहा था। लेकिन मुख्यमंत्री जी का तो कोई बात है नहीं, क्योंकि रोज़गार के सवाल पर कोई सवाल ही नहीं पूछा जाता, पहली बात तो ठीक है। उप मुख्यमंत्री का जो बयान आया है उसको कहीं ना कहीं सकारात्मक लिया जाए, निगेटिव होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि देखिए बार बार एक ही बात को हर जगह, उनकी भी अपनी अपनी गरिमा है, अपनी अपनी चीज़ें हैं। अब इसका ये मतलब नहीं कि मैं अलग हूँ, मैं भी उनहत्तर हज़ार भर्ती से जुड़ा हुआ हूँ और शुरू से जुड़ा हुआ हूँ, एक जगह से नहीं जुड़ा हुआ हूँ, शुरू से जुड़ा हुआ हूँ। आप लोगों से लगातार कांटेक्ट में हूँ, लगातार इन सारी चीज़ों पर बातचीत करता हूँ। तो इम्पोर्टेंट बात यह है कि उप मुख्यमंत्री की बात यानी मुख्यमंत्री की बात, मुख्यमंत्री की बात यानी उप मुख्यमंत्री, मतलब ये आपस में ही बातें हैं और एजी साहब की बात है, सारी चीज़ें स्पष्ट हैं। अब इम्पोर्टेंट बात यह है कि इतनी ढेर सारी चीज़ें हों, कई विपक्ष के लोग परेशान हैं, तिलमिलाए से हुए हैं कि अब अब क्या किया जाए। जो पैंतीस सौ से उठकर हमने दस हज़ार तक का सफ़र किया है, हालांकि इसके बीच में एक ट्रांजिशन पीरियड आया था चालीस हज़ार वाला, तो वो तो हट गया ट्रांजिशन पीरियड, उसको निकाल के बाहर कर दिया गया, अब इस पे हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं छीन ना लिया जाए, तो कुछ ना कुछ करना चाहिए। अब तो हमारा कुछ होने वाला है क्योंकि हमारा बंटाधार हो गया है। तो जो सही लोग हैं, जो योग्य अभ्यर्थी हैं, जो साल भर से मानसिक प्रताड़ित होते हैं हमारी वजह से, ये विपक्ष वाले हैं, तो इनको और थोड़ा सा मानसिक प्रताड़ित कर ही दिया जाए, क्योंकि हमारा तो मेन मकसद यही है शिक्षा की गुणवत्ता को दो कौड़ी का कर देना, और जो शिक्षक लोग हैं, जो शिक्षित वर्ग है, जो योग्य अभ्यर्थी हैं, उनको मानसिक प्रताड़ित करना, इतना प्रताड़ित करना कि आपस में ही वो परेशान रहें। तो ये बात रही। तो अभ्यर्थियों की, देखिए अभ्यर्थियों की जो एकजुटता है सबसे बड़ी कामयाबी है, और यहीं कहीं ना कहीं कामयाबी आपको आपके शिखर तक लेके जाएगी, आपको आपके एम तक लेके जाएगी, आपके टारगेट तक लेके जाएगी और आपके गोल को अचीव कराएगी। आइए एक बात सुन लीजिए सभी लोग, इंपॉर्टेंट बात, और फेक पोस्ट वालों की लगी पड़ी है इस समय और लगेगी आने वाले समय में, इतना बुरा लगेगी क्योंकि जो लगने वाला चीज़ होता है ना, वो उन्होंने खुद लगाया हुआ है, तो लगी पड़ी है और लगेगी भी। तो बातचीत करते हैं शुरू, और फेक ऑडियो जो भी चीज़ हो, कब्ज के शिकार हैं तो कब्ज निकालना भी ज़रूरी है उनको, नहीं तो मरे पड़े रहेंगे। तो उस पर बातचीत शुरू करते हैं।
देखिए, कई पोस्ट मेरे पास आते हैं, कई चीज़ें आती हैं, आप लोगों से बात करने के कई तरीके मुझे मिलते हैं। तो जैसा भी होता है, चाहे कम्युनिटी टैब में, यूट्यूब पे वीडियोस के थ्रू, फेसबुक पे और टेलीग्राम, जो भी चीज़ें होती हैं, आपसे बातचीत करने का मौका मिलता है, बातचीत तो होती है। तो एक कल ऑडियो वायरल हुआ, उसमें कई लोग हैं गुटखा खो रहे हैं, कुछ लोग हैं, आपस में बातचीत हो रही है। तो एक बात स्पष्ट जान लीजिए कि उस ऑडियो को मेरे पास भेजने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि कई लोगों ने मुझ मेरे पास भेजा उस ऑडियो को कि सर इसको हर जगह शेयर करिए। देखिए, उनका मकसद ही वही है। ऑडियो में, बातचीत में आप कई चीज़ें, क्योंकि मैं ऐसे लोगों को ना समय देना चाहता हूँ, निगेटिव लोगों को, निगेटिव लोगों को निगेटिव लोग दूर ही रहें। और मैं आप सभी से निवेदन करना चाहता हूँ, न इनकी पोस्ट को आप आगे बढ़ाया करिए, न इनकी ऑडियो को, कम से कम मेरे पास तो मत भेजा करिए, क्योंकि मुझे इन सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं। मुझे पता है कि लोग कितना नीचे गिर सकते हैं, वो उनके व्यक्तित्व में ही है, नीचे गिरने जाना, गिरते जाना। और ये नहीं समझते हैं कि दूसरों के लिए हम गड्ढा जब खोदेंगे तो कहीं ना कहीं समय तो आएगा ना हमको गिरने का, औंधे मुँह, तो वो गिर रहे हैं। तो अब गिर रहे हैं तो सोच रहे हैं कि कुछ लोगों को और मानसिक प्रताड़ित कर लिया जाए, चाहे वो बीएड का रूप हो, चाहे योग्य भर्ती का रूप हो, कुछ भी रूप हो, तो उनको घेरना है। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब उनको घेरना है, सबसे पहली बात तो उन्होंने घेरा किस पर, कट ऑफ मैटर पर। कई लोग इसको पासिंग मार्क्स मुद्दा भी कहते हैं, जो भी आप कह लीजिए, मैं इसको यही बोल रहा हूँ, जो भी है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स मैं बोलता आया हूँ इसको। तो इस पर घेरा तो इस पर जवाब अच्छे से मिल गया है ना। इस पर जवाब एजी साहब ने बहुत अच्छे तरीके से दे दिया, हमारे सीनियर अधिवक्ताओं ने बहुत अच्छे तरीके से दिया। तो इस पर इनका क्या कहना था कि जो विभाग इसको जारी किया था वो वैध नहीं है, वैलिड नहीं है और नियम के खिलाफ है। तो उस पर भी जब बात आ गई कि शिक्षा मित्र भी आपके इसी विभाग के जरिए, इसी अनुभाग के जरिए इस भर्ती में बचे हुए हैं, बने हुए हैं, सांस ले रहे हैं, नहीं तो कब कब मर गए होते। तो वो स्पष्ट तरीके से यहाँ पर स्पष्ट समझ में आता है। तब यहाँ पर ये मैटर ख़त्म हो गया उनका। मैटर तो है नहीं, क्योंकि साल भर से भर्ती बेफिजूल का फंसाए हुए थे। तब तीसरा बात आ गया बीएड प्रकरण। बीएड प्रकरण पे एनसीटी की पूरी गाइडलाइन को सौंप दिया गया कोर्ट को। तब अब पूरी तरीके से धराशायी हो चुके हैं, पैर तले से ज़मीन खसक गई है, कोई पॉइंट ही नहीं बचा है। तो अब चौथी बात क्या आएगी, दया याचिका। और दया याचिका किसको दी जाती है, जो पूर्ण तरीके से सहयोगी प्रवृत्ति का हो, तब उसको हम दया दिखाते हैं। दया का अवश्य मतलब है कि हम किस पर दया दिखाते हैं, जो दया के पात्र हों, तो जो पूरे सहयोगी हों। और इनसे अगर बात की जाए तो शिक्षा व्यवस्था में सहयोग दिया उन्होंने, सरकार का हर कहना माना हो, सरकार अनुरूप चले हों, तो ये तो किसी भी कारण से इनको दया याचिका के अंतर्गत लाया नहीं जा सकता है। तो बचा क्या, पांचवा मैटर। पांचवा मैटर ये बचा कि जो ये दस हज़ार है उसको भी नील बटा शून्य कर दिया जाए और निकाल के बाहर कर दिया जाए।
क्योंकि उनहत्तर हज़ार भर्ती को पूर्ण होते ही बचेगा कोई सीट नहीं और नई शिक्षा नीति के तहत ये घर की तरफ अपने रवाना हो जाएंगे। अब कई पोस्ट आए मेरे पास, देखिए कई पोस्ट हैं, जैसे जो भी कल का मंतव्य था मुख्यमंत्री जी का, जो भी चीज़ें थी, तो कई व्यक्ति बोल रहे हैं कि डायरेक्टली उनसे मिला जाए। देखिए, मिलने वाली बात अपनी अपनी जगह है, आप सभी अपने तरीके से कर रहे हैं, पोस्टर अभियान कर रहे हैं, बिल्कुल सही है, मिलने की बात है, आपके ट्विटर पर अपनी बात है, फेसबुक के जरिए अपनी बात है, व्यक्तिगत रूप से जाकर आप पहुंच रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक बार मुख्यमंत्री साहब ने बोल दिया है पूरी मीडिया के समक्ष, पूरे देशवासियों के समक्ष, उनहत्तर हज़ार भर्ती, नए अभ्यर्थी जल्द से जल्द पूर्ण होंगे। लेकिन लीगल टीम एक अप्रोच अपना बनाए रखे, इस चीज़ को एकदम ध्यान रखे कि इनसे बस ये चीज़ स्पष्ट तरीके से हमारी आ जाए कि नए सत्र से, नए सत्र से अभ्यर्थी जो उनहत्तर हज़ार के हैं, योग्य भर्ती नब्बे सत्तानवे कट ऑफ के समर्थक, आपके तय मानक पर हम समर्थन लगातार साल भर से कर रहे हैं। आपने बोला था योग्य भर्ती ही आए, तो हम उसी योग्यता का अनुपालन करते हुए अभी तक यहाँ पर बने हुए हैं। तो नए सत्र यानी अप्रैल से जब भी आपका प्राथमिक का नया सत्र शुरू हो, तब से उनहत्तर हज़ार भर्तियों को मौका मिल जाए। अब इसी में बात है इम्पोर्टेंट कि अब सब वकीलों का अपना अपना पक्ष होगा। तो देखिए, सभी वकीलों की पुनः बहस होगी, लेकिन कम शब्दों में। पहली बात, बाकी लिखित सबमिशन होगा, सभी को सबमिट करना है। अब सभी वकीलों की होगी नहीं होगी, क्योंकि कोर्ट ने पहले बोल दिया है कि एक वकील बोलेगा अपने अपनी तरफ से और सबका लिखित सबमिशन होगा। अब ये चीज़ें स्पष्ट होंगी अट्ठाईस तारीख को। क्यों? क्योंकि तेईस तारीख को विपक्ष को पता ही नहीं था कि लिखित सबमिशन ले आना है कि नहीं आना है, क्योंकि वो कोई और नशा करके सो रहे थे वो लोग, तो पता ही नहीं है। हालांकि बहुत एकदम से मतलब ताज़े ताज़े रहते हैं, जब ऑडियो वायरल करते हैं तो एकदम ताजगी भरी रहती है कि ये करना है भैया, ये करना है, एक शीतवार तरीके का बात कर रहे हैं, क्योंकि जो खुद को नहीं संभाल पा रहे हैं तो दूसरों को भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। एक बात पुनः मैं आप लोगों को बता दूं, किसी फेक ऑडियो और फेक पोस्ट को आगे बढ़ाने का आप खुद कार्य करते हैं, खुद मानसिक प्रताड़ित होते हैं, फिर उसको आगे बढ़ाकर दूसरों को भी करते हैं, फिर आप कमेंट आकर करते हैं कि सर ऐसा हुआ है, अब क्या होगा सर, मेरा क्या होगा, ये क्या होगा। अरे आपको किसने बोला था उस पोस्ट को देखने के लिए? और आपको अगर ये तजुर्बा है कि हम कोई भ्रमित नहीं होंगे तो आप पोस्ट पढ़िए, ऑडियो सुनिए, लेकिन आगे उसको शेयर मत करिए। बहुत ध्यान से समझ लीजिए ये सारी बातें, क्योंकि विपक्ष के पास कोई मुद्दा है नहीं, बस आपको मानसिक प्रताड़ना। अब देखिए उनका मानसिक प्रताड़ना का कारण क्या है कि आपको इतना भ्रमित कर दिया जाए, इतना भ्रमित कर दिया जाए। अब कल की ऑडियो में क्या हुआ, ऑडियो में कई लोग ये बता रहे हैं बहुत अच्छे से, मेरे पास भेजें बहुत लोगों ने, तो मेरा उनसे विनम्र निवेदन है कि आप बहुत एक्टिव हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऑडियो मुझ तक ना पहुँचाया करें। मैं ऐसे गुटखा खोरों की बातें नहीं सुनना चाहता हूँ।
मुझे कोई शौक भी नहीं है ऐसे निगेटिव पर्सन को अपने पास इनकी चीज़ों को रखने का, ठीक है ना। तो वो सारी चीज़ें दूर करिए। दूसरी बात, इनका मानसिक प्रताड़ना करने का एक कारण ये है कि हमारा तो कुछ हो ना सका, अब इनको इतना मानसिक प्रताड़ित करें कि जो इनकी लीगल टीम जो कार्य कर रही है वो इनको इतना परेशान कर दो इन व्यक्तियों को कि ये लीगल टीम से बार बार प्रश्न अप्रोच करें, बार बार प्रश्न पूछें। जैसे एक बीएड का मैटर है, मैंने हज़ार बार दो हज़ार बार बोल दिया है कि बीएड इस भर्ती में सुरक्षित है क्योंकि सरकार उनके साथ है। अब कैसे आपको मैं बताऊं, कुछ और तरीके से लिख के दे दूं, बीएड सुरक्षित है। अब देखिए मैंने यहाँ पर बोला है, फिर भी कमेंट सेक्शन में कई कमेंट आएंगे सर क्या बीएड सुरक्षित है या नहीं है। बीएड पर एक अलग से वीडियो बना दीजिए, कोई मैटर नहीं है। मैं बार बार इस बात को बोल रहा हूँ, बीएड अपने आप में सुरक्षित है और इस भर्ती में तो सुरक्षित है ही फिलहाल। भविष्य का मैं नहीं कुछ बोल सकता, भविष्य में बीएड रहे ना रहे वो अलग बात है, लेकिन इस उनहत्तर हज़ार भर्ती की जहाँ तक बात होती है बीएड सुरक्षित है, ठीक है ना। तो इन्होंने एक बीएड प्रकरण पकड़ लिया है, इसको पकड़कर अच्छे तरीके से लगे हुए हैं कि बीएड को बाहर कर दो तो हमारा तो हो ही जाएगा, हो ही जाएगा। तो कुछ नहीं होगा, बीएड ना बाहर होगा ना तुम्हारा कुछ होने वाला है, क्योंकि इतनी छोटी मानसिकता से लोग घर पर बैठते हैं, बेरोजगार घूमते हैं, वो सही है, लेकिन योग्य लोग नब्बे सत्तानवे जो हैं तय मानक सरकार का, बीएड बीटीसी जो भी अभ्यर्थी हैं वो जाएंगे प्राथमिक में और उसकी सूरत और अपने व्यक्तित्व को और भी निर्धारण अच्छे से करेंगे। तो ये कुछ बातें रही, बाकी परेशान मत होइए, एकजुट रहिए। पोस्टर वॉर कर रहे हैं वो ज़रूर करिए, उसमें रोक मत लगाइए। पोस्टर आपका बहुत अच्छे से चल रहा है, ये एकजुटता आगे बढ़ाते रहिए और अपने ऊपर विश्वास रखिए, अपने लीगल टीम पर विश्वास रखिए और अपने साथियों पर विश्वास रखिए, आगे बढ़ते रहिए। आप सभी जल्द से जल्द नए सत्र, हाँ एक बात याद रखिएगा, जब भी बात हो तो एक बात ये मोस्टली रखा जाए कि नए सत्र से उनहत्तर हज़ार नए अभ्यर्थी वहाँ पर पहुँच जाएँ प्राथमिक में, बस यही मांग रखनी है अपने पोस्टर में भी। धन्यवाद।